अब संसद में आज की शुरुआत करते हैं सुर्खियों के साथ। चक्रवात गज और तितली से हुए नुकसान पर आज राज्यसभा में ध्यान आकर्षण, राहत और पुनर्वास से जुड़े मुद्दों पर भी होगी चर्चा। लोकसभा में भी नियम एक सौ तिरानवे के तहत होगी चर्चा। शैक्षणिक सुधारों से संबंधित विधेयक पर राज्यसभा में होगा विचार। एजेंडे में निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार संशोधन विधेयक, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद संशोधन विधेयक पर भी होगी चर्चा। राज्यसभा के एजेंडे में लोक प्रतिनिधित्व संशोधन विधेयक 2018, कानून मंत्री करेंगे पारित करने का प्रस्ताव। लोकसभा में उपभोक्ता संरक्षण विधेयक पर होगा विचार। संसद के शीतकालीन सत्र का आज तीसरा दिन है। दोनों सदनों में आज कई अहम विधायी कामकाज निपटाए जाएँगे। राज्यसभा में आज तीन विधेयकों पर विचार होना है। इनमें राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद संशोधन विधेयक 2018, निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार संशोधन विधेयक और लोक प्रतिनिधित्व संशोधन विधेयक 2018 शामिल हैं। इनके अलावा नालंदा विश्वविद्यालय संशोधन विधेयक 2013 भी एजेंडे में है, जिसे वापस लिया जाना है। बात लोकसभा की करें तो वहां भी एजेंडे में आज दो विधेयक शामिल हैं। सदन में आज नई दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय और माध्यस्थतम केंद्र विधेयक 2018 और उपभोक्ता संरक्षण विधेयक 2018 पर विचार होगा। संसद के दोनों सदनों में आज चक्रवात गज और तितली जैसी प्राकृतिक आपदाओं से हुए नुकसान पर चर्चा होगी। बीते महीनों के दौरान कुछ राज्यों में गज और तितली चक्रवातों के कारण हुए नुकसान से पैदा हालात के मुद्दे पर राज्यसभा में आज ध्यानाकर्षण लाया जाएगा। राज्यसभा में सांसद वी मैत्रेयन, डी राजा, कनिमोझी, तिरुचि शिवा और सीएम रमेश इस बारे में सरकार की ओर की, की गई कार्रवाई की ओर गृहमंत्री का ध्यान दिलाएँगे, जिस पर गृहमंत्री बयान देंगे। राज्यसभा की प्रक्रिया और कार्य संचालन नियम 180 में यह उपबंध है कि कोई सदस्य सभापति की पूर्व अनुमति से अविलंबनीय लोक महत्व के किसी विषय पर मंत्री का ध्यान दिला सकेगा और संक्षिप्त बयान दे सकेगा। संबंधित मंत्री को उस मामले में बयान देना होता है। ध्यान दिलाना संसदीय प्रक्रिया में एक नई भारतीय पहल है। वहीं लोकसभा में भी आज नियम एक सौ तिरानवे के तहत चर्चा होगी। लोकसभा सांसद भर्तृहरि महताब और पी वेणुगोपाल देश के विभिन्न भागों, खासकर केरल, तमिलनाडु और ओडिशा में आई प्राकृतिक आपदाओं जैसे गज और तितली चक्रवातों के खास संदर्भ का मुद्दा उठाएँगे। विभिन्न दलों के सांसद चर्चा के दौरान अपने विचार और सुझाव पेश करेंगे। सीधा रुख करेंगे संसद भवन परिसर में मौजूद हमारे संवाददाता अखिलेश सुमन का। अखिलेश, आज तीसरा दिन है और हम जानते हैं बैठकों के लिहाज से दिन कम है और कामकाज लंबा है। आज तीसरा दिन है, ध्यानाकर्षण भी है और विधेयक भी काफी महत्वपूर्ण है। किस तरह के आसार और उम्मीद है आज?
देखिए प्रीति, सबसे पहले तो आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भाजपा जो पार्लियामेंट्री पार्टी है उसकी बैठक में वो शामिल हुए और उन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी, पूर्व संसदीय कार्य मंत्री भोला अनंत कुमार और पूर्व सांसद बीजेपी के भोला सिंह को श्रद्धांजलि दी। उसके अलावा जो संसद परिसर में जो आतंकवादी हमले के दौरान मारे गए जो सिपाही थे उनको श्रद्धांजलि दी गई। और उसके बाद मुझे जो पता चल रहा है कि राज्यसभा और लोकसभा दोनों जगह जो प्रस्तावित ध्यानाकर्षण पर चर्चा होने की बात है, खास करके गज और तितली के मामले पे, उसके अलावा कई सांसदों ने कुछ और चर्चा की मांग की है। जैसे सीबीआई के मामले में मांग की है लोकसभा में कांग्रेस की रंजीता रंजन ने, वैसे ही राज्यसभा में मांग किया है राफेल डील पे कुछ विपक्षी सांसदों ने। तो इस तरह आप समझ सकती हैं कि जो संकेत है उस संकेत में टकराहट बढ़ने की आशंका है प्रीति।
हम्म।
लेकिन जो महत्वपूर्ण बिल है उन महत्वपूर्ण बिल में एक जो बहुत ही महत्वपूर्ण बिल है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट, उसमें अमेंडमेंट किया गया है और उसमें मुझे लगता है कि विपक्षी सांसदों की भी काफ़ी रुचि होगी, क्योंकि जो एनआरआईज हैं जो भारत से बाहर रहते हैं उनको प्रॉक्सी वोटिंग का अधिकार देने की व्यवस्था इस बिल में की गई है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
लोकसभा से ऑलरेडी ये बिल अगस्त में ही इस साल पारित हो चुका है और राज्यसभा में ये बिल पर चर्चा होनी है, इसे पारित किया जाना है।
जी।
और इसके तहत जो कोई एनआरआई बाहर रह रहा है उसके वह किसी को भी नामित कर सकता है, खास करके अपने परिवार के सदस्यों को वो जाएं और वोट करें।
हम्म।
तो यह एक बहुत ही मैं, मैं कहूँ कि बहुत ही महत्वपूर्ण बिल है और बहुत ही जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विदेशों में जाकर एनआरआई लोगों को उत्साहित करते रहें, वैसी स्थिति में अगर उनको वोटिंग करने की, खास करके प्रॉक्सी के द्वारा वोटिंग करने की इजाज़त अगर मिलती है तो एक बहुत ही परिवर्तनकारी कदम होगा।
हम्म। हाँ, बिल्कुल।
और मुझे लगता है कि राज्यसभा में पक्ष और विपक्ष दोनों के सांसद इसमें रुचि लेंगे प्रीति।
बिल्कुल, देखना होगा कि चर्चा में किस तरह की बातें जी जी सामने आती हैं।
और इसके अलावा।
फिलहाल समय की कमी है। बहुत बहुत शुक्रिया अखिलेश इस बातचीत के लिए, इस जानकारी को हम तक पहुंचाने के लिए आपका। और आप बात करेंगे प्रश्नकाल की। राज्यसभा में आज कई अहम मंत्रालयों से जुड़े प्रश्न पूछे जाएंगे। एक नजर राज्यसभा में पूछे जाने वाले सवालों पर।
राज्यसभा में प्रश्नकाल की शुरुआत विदेश मंत्रालय से जुड़े सवाल से होगी। सांसद एन गोकुल कृष्णन पूछेंगे, क्या भारत से उसके नेपाल में दूतावास के विराटनगर स्थित क्षेत्रीय कार्यालय को बंद करने के लिए कहा गया है? सांसद अनिल देसाई का सवाल प्रधानमंत्री कार्यालय से होगा। वो पूछेंगे, किसी भी कैबिनेट मंत्री, उपमंत्री और राज्य मंत्री के साथ तैनात किए जाने वाले कर्मचारियों पर लागू होने वाले नियमों का ब्यौरा क्या है? सांसद डी कुपेंद्र रेड्डी का सवाल मानव संसाधन विकास मंत्रालय से होगा। वो पूछेंगे, क्या सरकार विद्यार्थियों को ब्याज मुक्त शिक्षा ऋण उपलब्ध कराती है? सांसद प्रभाकर रेड्डी वेमी रेड्डी का सवाल मानव संसाधन विकास मंत्रालय से होगा। वो पूछेंगे, आंध्र प्रदेश में सर्व शिक्षा अभियान के कार्यान्वयन की स्थिति क्या है?
सांसद शशिकला पुष्पा रामास्वामी का सवाल मानव संसाधन विकास मंत्रालय से होगा। वो पूछेंगी कि क्या सरकार ने निशक्त बच्चों के समक्ष उनकी विद्यालय शिक्षा, पाठ्यक्रम, अध्यापन कला और परीक्षा के संबंध में आने वाली विभिन्न चुनौतियों से निपटने के लिए कोई व्यापक शिक्षा नीति तैयार की है। सांसद टी रतिनावेल का सवाल प्रधानमंत्री कार्यालय से होगा। वो पूछेंगे, क्या इसरो ने 27 सैटेलाइटों के संयोजन कार्य को आगामी तीन सालों के भीतर जल्द पूरा करने के लिए तीन भागीदारों का सहयोग लिए जाने का निर्णय लिया है? सदन में इसके अलावा परमाणु ऊर्जा, उत्तर पूर्वी क्षेत्र विकास, आवासन और शहरी कार्य, कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन योजना, सामाजिक न्याय और अधिकारिता, अंतरिक्ष जनजातीय कार्य, महिला और बाल विकास मंत्रालय से जुड़े अहम सवाल भी पूछे जाएँगे। Bureau report, Rajya Sabha TV.
और इसी के साथ संसद में आज में फिलहाल इतना ही। एक ब्रेक के बाद देखिए टुडे इन पार्लियामेंट। नमस्कार।